16 ओक्टूबर 2023 सल्मान खान के टैंस के लिए ये दिन इतिहास बन चुका है क्योंकि आज की दिन टाइगर 3 का धमाकिदार ट्वेलर रिलीस हुआ जिसने तबाह कि लाधी आलम कुछ ऐसा हुआ कि फिल्म का ट्वेलर धराधर धराधर रिकॉर्ड कायम कर रहा है और बहुत इच टाइगर 3 के ट्वेलर का पठान की ट्वेलर जी हाँ शारू की कमबैक फिल्म जिसने वर्ल्ड वाइड लेवल पर 1000 करोड से उपर की कमाई की उसके साथ कंपेरिजन शुरू हो गया है दरसल हर बार की तरहा टाइगर 3 का ट्वेलर आते ही सल्मान और शारू के फंस सोशल मिडिया पर तगड़े तरीके से भिड़ गए वजहा है फिल्म के ट्वेलर के व्यूज और लाइक्स को लेकर यहां तक की स्क्रीन शॉट्स शिर किये जा रहे हैं बकायता प्रूफ के साथ ये घोशित किया जा रहा है कि इस ट्रेलर वार में आखिर शुर्वाती पारी किसके नाम रही है तो चलिए हम भी अपनी इस रिपोर्ट के जरी आपको बता दे हैं कि आखिर ट्वेलर व्यूज के मामले में पठान को मात दे पाया है या फिर नहीं तरसल शारूख खान के ही फेंडम के एक शक्स ने ट्विटर पर दो स्क्रीन शॉट्ट शॉर किये हैं एक तरफ पठान के ट्विलर है दूसी तरफ टाइगर का अगर इस स्क्रीन शॉट्ट के आकडों पर गौर करें तो पता चलता है कि सल्मान खान शारूख खान से वाकई चूग गए हैं हालकि ये डिफरेंस जादा नंबर्स का नहीं है लेकिन अगर आकडों की माने तो शारूख के पठान ने इस वार को जीत लिया है देखिए स्क्रीन शॉट्स के मताबिक टाइगर ट्वी को एक घंटे में 2.3 मिलियन व्यूज मिले हैं जबकि लाइक 3,89,000 हैं वहीं शारूख खान की फिल्म पठान की ट्रेलर की बात करें तो इसे एक घंटे में 2.5 मिलियन व्यूज और 4,72,000 लाइक्स मिले हैं इतना ही नहीं अगर बात करें 500 के लाइक्स यानि की 5 लाइक्स लाइक्स होने की तो इसमें भी पठान टाइगर 3 पर भारी पड़ गया है क्योंकि जहां पठान को 5 लाइक्स एक घंटे 8 मिनट के दौरान मिल गए थे वहीं ये कमाल करने में टाइगर को एक घंटा 54 मिनट लग गया ऐसे में इस लड़ाई का विजेता तो पठान निकला और कहीं न कहीं लगता है कि टाइगर वर्सेस पठान की शुरवाद दोनों फिल्मों के ट्विलर व्यूज और लाइक्स से हो गई है अब आगे क्या होगा ये देखना दिल्चस्प रहेगा बात करें टाइगर 3 के ट्विलर की तो ट्विलर की शुरवाद इम्राण हाश्मिक के डायलोग से होती है इसके बाद सल्मान खान और टुट्विना गैप दिखते हैं ट्रिलर में साँ पता चल गया है कि इस बाद टाइगर देश और अपनी फैमिली दोनों के लिए लड़ता हुआ दिखाई देगा